The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Paramjeet, आप देख रहे हैं Dr.Education. दोस्तों, हमने बात कर रखी है इंडिया के अंदर health care education, health care system के अंदर प्रॉब्लम्स की। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो देखिएगा। और हमने फिर बात करी थी उसके सॉल्यूशंस की, जो कई सारे आपने खुद सजेस्ट किए और कंसाइज किया हमने। बट एक और बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जो इंडिया के स्टूडेंट्स को फेस करना पड़ता है, जिसके वजह से हम अच्छे प्रोफेशनल्स नहीं बना पाते, अच्छे doctor नहीं बन पाते, अच्छे इंजीनियर नहीं बन पाते, अच्छे टीचर नहीं बन पाते, वो है लैंग्वेज बैरियर, लैंग्वेज प्रॉब्लम। ज़्यादातर कोर्सेज आपके जो होते हैं वो अंग्रेज़ी भाषा में, इंग्लिश भाषा में होते हैं, इंग्लिश टीचिंग होती है, इंग्लिश, और जितने Medical कोर्सेज हैं वो सारे के सारे इंग्लिश है, वो आप जानते हैं। एक Medical स्टूडेंट को एमबीबीएस में एंटर होने के बाद अगर वो एक इंग्लिश भाषा नहीं बोल पाता है, नहीं समझ पाता है, तो उसे रटना पड़ता है, वो समझेगा नहीं तो फिर उसका इंटरप्रिटेशन करके उसको कैसे अपनी ज़िंदगी में वो यूज़ करेगा एक पेशेंट के बारे में जानने के लिए, सोच के देखिए, राइट। अगर आपको इंग्लिश आती है Medical फील्ड में तब तो ठीक है, Medical फील्ड छोड़ो, आप कोई भी स्टूडेंट हो, आप स्टूडेंट हो, आप एमबीबीएस कर रहे हो, एमडी कर रहे हो, उससे बड़ी पढ़ाई कर रहे हो, इंजीनियरिंग कर रहे हो, पीएचडी कर रहे हो, अगर आपको अच्छे से इंग्लिश नहीं आती है तो आपकी मुश्किलें दस गुना बढ़ जाएगी, आपकी समझने की शक्ति दस गुना कम हो जाएगी। ये सच्चाई है, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। कई वर्ड्स, कई सेंटेंसेस के मतलब के ऊपर आप समय बर्बाद करोगे, आपकी परफॉर्मेंस कम हो जाएगी। ज़्यादातर केसेस में या तो आपको सिर्फ मेमोराइज करना पड़ेगा, रट्टे मारने पड़ेंगे, या फिर आपको किसी ना किसी को तंग करके समझने की कोशिश करनी पड़ेगी, भाई ये क्या है, ये क्या है। और अगर मिल गया कोई पार्टनर तब तो ठीक है, अगर नहीं मिला तब क्या करोगे। सो बहुत इशू आता है यहाँ पर एक इंग्लिश नहीं आने का, नहीं समझने का, एक स्टूडेंट की लाइफ में, एक Medical स्टूडेंट की लाइफ में। और फिर अगर आप पास हो गए, मान लो एमबीबीएस पास हो गए, उसके बाद एक doctor बनने के बाद और ज़्यादा ईगो हर्ट होता है किसी को पूछने में कि भाई ये क्या लिखा है, इसका मतलब क्या है। सोचो कितना इशू आता है। सबसे बड़ा इशू आता है लोगों का कि हाँ, एक पेशेंट से भी बात करते समय अगर वो पेशेंट इंग्लिश में बोल रहा है और आपको उसमें से आधी बात समझ में नहीं आ रही तो फिर क्या होगा। ऑलरेडी डॉक्टर्स पेशेंट्स को टाइम कम देते हैं, ऑलरेडी treatment अननेसेसरी होता है, कई सारे अननेसेसरी ड्रग्स एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं। ऑलरेडी यहाँ पर Medical सिस्टम में काफ़ी फ्लॉज हैं, उसके ऊपर लैंग्वेज बैरियर अगर आएगा तो कितनी बड़ी प्रॉब्लम होगी ये मैं बता सकता हूँ, क्योंकि I I am from Maharashtra और मुझे भी मराठी लैंग्वेज में काफ़ी प्रॉब्लम होती थी। एंड uh, फिर भी हमने सीखा जितना हमसे हुआ। मराठी हमारे हमारे स्कूलों में भी पढ़ाई जाती थी, हमने वो भी लिया था, बारहवीं तक मराठी पढ़ी थी तो बेसिक तो आता था, तो इसलिए हम समझ लेते थे। I could understand English, Hindi, Marathi, Punjabi, so that makes a difference. तो हम उन लोगों से कन्वर्सेशन कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, पेशेंट से उनकी बात समझ सकते हैं, बात समझे? So that gives a big importance. और प्लस अगर पेशेंट से उनकी भाषा में आप बात करते हैं, जो भी भाषा है, तब आपको एक स्पेशल एडवांटेज मिलता है, एक स्पेशल बॉन्डिंग होती है कि हाँ ये पर्सन हमें समझ रहा है। यही बात इंजीनियरिंग में भी अप्लाई करती है, यही बात एक टीचर एक टीचर के लिए तो बहुत अप्लाई करती है। रदर हर एक दुनिया के किसी भी कोर्स में इंग्लिश लैंग्वेज पे पकड़ होनी बहुत ज़रूरी है। Good vocabulary is very very important, ठीक है? तो ये बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी इंग्लिश टूटी फूटी है तो आपको उस पर काम करना होगा। अनफॉर्चुनेटली इस लेवल ऑफ एजुकेशन में, इस उम्र में आने के बाद में बहुत कम ऐसे मौके मिलते हैं कि हम किसी से पूछ सकें या हम किसी से इस तरीके की कन्वर्सेशन कर सकें। कईयों को इस बारे में थोड़ी सी जिज्ञासा होती है, हिचकिचाहट होती है, शर्म होती है। तो इसी के लिए आज हम आपके सामने लाए हैं कैम्बली। कैम्बली ये वीडियो उनके तरफ से स्पॉन्सर्ड है। कैम्बली एक ऐसी वेबसाइट, एक ऐसी एप्लीकेशन है जो आप डाउनलोड कर सकते हैं और आपको अपने लिए एक पर्सनल ट्यूटर मिल जाएगा। कभी भी कहीं भी 24 घंटे में आप उससे कुछ भी सीख सकते हैं अंग्रेजी भाषा के बारे में।
Hi, my name is Tamara and I'm from California. What would you like to work on today?
Learn English at the touch of your button. एक बटन दबाना है, उस ट्यूटर के साथ में आप कनेक्ट हो जाओगे। हजारों ट्यूटर्स हैं कैम्बली में, सारे के सारे ओवरसीज के हैं अभी फिलहाल सारे, कोई अमेरिका, कोई कनाडा, कोई ऑस्ट्रेलिया, यूके, इन जगहों से आपको ट्यूटर्स मिलेंगे। कई ट्यूटर्स जो हैं वो डॉक्टर्स हैं, राइट, एमडी मेडिसिन वहाँ पर एमडी करके डॉक्टर्स हैं जो एक्चुअली सिखाने आ रहे हैं आपके साथ में। और कई वहाँ इंडियंस भी हैं, वहाँ के कई सारे इंडियंस हैं, कई ट्यूटर्स हैं। आप उसमें अपने प्रोफाइल ढूंढ सकते हैं, हज़ारों में किससे बात करनी है, और फिर अपनी भाषा में उनसे बात करके आप उनसे जानकारी ले सकते हैं।
अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो भी वहाँ सीख सकते हैं, इंग्लिश कन्वर्सेशन कर सकते हैं, आप वहाँ पर इंग्लिश के कोर्सेज कर सकते हैं। और वहाँ पर अगर आप बाहर जाके पढ़ाई करना चाहते हैं आईलेट्स या टोफेल, तो आप आईलेट्स की तैयारी कर सकते हैं, वहाँ पर टोफेल की तैयारी कर सकते हैं। वहाँ उन सब चीज़ का, चीज़ के लिए आपको कोर्सेज मिल जाएंगे। सो, आपके पास में इवन ये ऑप्शन है कि जो भी आप कोर्स करते हो, जो भी आप क्लास करते हो किसी भी ट्यूटर के साथ में, वो वहाँ वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा आपके प्रोफाइल में, तो आप उसको बार-बार देख सकते हो। You can review, rewatch, बार-बार देख के फिर सीख सकते हो। चैट जो आप करते हो आप अपनी लैंग्वेज में टाइप कर सकते हो, सिंपल लैंग्वेज में समझने के लिए, और वो आपको बता सकते हैं ओके ये क्या है, राइट। आप अपने स्केड्यूल के हिसाब से वहाँ क्लासेस, जब भी आप मान लीजिए आप ट्रैवल कर रहे हैं, आप नोएडा से आप गाजियाबाद, आप गुड़गांव जा रहे हैं और दो घंटे का ट्रैवल है बस में, तो वो दो घंटे के बीच में आप बहुत सारी क्लासेस कर सकते हो। आप ट्रैवल के दौरान क्लास कर सकते हो, घर पे क्लास कर सकते हो, लंच ब्रेक में क्लास कर सकते हो, या ट्यूटर के साथ छोटा-मोटा डिस्कशन कर सकते हो। यहाँ पे कोर्सेज आएंगे, अपने हिसाब से आप क्लासेस बुक कर सकते हो, रिजर्व कर सकते हो। तो एक अच्छा ऑप्शन है ये आपके लिए। यहाँ तक के कोर्सेज करने के बाद, एक नंबर ऑफ कोर्सेज करने के बाद ये सर्टिफिकेट भी देते हैं आपको कि आप सर्टिफाइड हो कि आपको हमने इतनी इंग्लिश अंग्रेजी सिखा दी है। सो इंग्लिश सर्टिफिकेट भी आपको मिल जाएगा। तो डेफिनेटली आप जाके इसको ट्राई करिए। I recommend go and try Cambly. खर्चा भी इसमें ज़्यादा नहीं है। इनके कोर्सेज का जो प्लान्स हैं वो प्लान आपको तीन या चार हज़ार रुपये पर मंथ मैक्सिमम आता है, जो इन्होंने इनके हिसाब से हैं। और अगर आप साल भर का भी बुक करते हैं तो आप बीच में कभी भी कभी भी कैंसिल कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन अगर आपको लगता है कि बस हो गया मेरे को और नहीं सीखना है। But then the point is कि इट्स नॉट वेरी कॉस्टली. और सोचो अगर वहां आपको एक एमडी doctor मिल जाता है, जो है अगर एक किसी एमडी doctor से आप डिस्कस कर रहे हो अपने medical फील्ड का, एक इंजीनियर मिल जाता है आप उससे डायरेक्ट अपने फील्ड का, तो आप ना सिर्फ इंग्लिश बल्कि आप अपने फील्ड का नॉलेज भी उनसे ले सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आप उनसे किस तरह बातचीत करते हैं। सो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिसके बारे में हमें आपको बताना था। अगर आपका अंग्रेजी भाषा में, इंग्लिश भाषा में पकड़ अच्छी नहीं है तो कैम्बली की वेबसाइट, कैम्बली का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, उसको ट्राई करिए। Getting trying it is very trying, try करके तो देखना ही चाहिए, उसमें बहुत अच्छा है और ट्राई करना फ्री है, तो ज़रूर ट्राई करिए। आप उसमें सर्च करिए, हज़ारों ट्यूटर्स आपको मिलेंगे, सभी उम्र के, सभी फील्ड के, और उससे आप अपनी अपनी फील्ड के पर्सन, उनकी प्रोफाइल पढ़ के अपने पर्सनल ट्यूटर को चुन सकते हैं, उनके टाइम्स देख सकते हैं और उनके टाइम के हिसाब से उनसे बातचीत कर सकते हैं। या किसी भी टाइम बहुत सारे ट्यूटर्स ऑनलाइन होते हैं, उनसे एकदम पता चला कि भाई इसके बारे में पता चाहिए, कुछ चाहिए, क्या है ये, तो बातचीत कर सकते हैं। और उसी के हिसाब से आप अपना प्लान भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उनका ऐसा भी प्लान होता है कि आप एक दिन में कितने घंटे बात कर, पंद्रह मिनट एक दिन में बात करनी है किसी से, पंद्रह मिनट पर डे, तीस मिनट पर डे, सा एक घंटा पर डे, और कित हफ्ते में कितने दिन, हफ्ते में दो दिन, हफ्ते में पाँच दिन, आप इस तरह के प्लान्स ले सकते हैं। सो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं। It's a good plan, good platform, try करिए और अच्छे doctor, अच्छे इंजीनियर, अच्छे अच्छे प्रोफेशनल बनिए। Thank you so much for watching. Links मैं नीचे दे दूंगा आपको, Cambly का एप्लीकेशन, Cambly की वेबसाइट, और thank you so much for watching. Stay connected, stay healthy.